Bahraich से इस वक्त की बहुत बड़ी खबर आ रही है, एक और भेड़िया पकड़ लिया गया है। पांचवा ये भेड़िया आदमखोर भेड़िया जिसने आतंक मचा के रखा हुआ था पिछले दो महीने से। रात रात भाग कर जाग कर यहाँ पर गांव वाले अपनी नींद को हराम कर कर आदमखोर भेड़िए को ढूंढ रहे थे। 200 लोगों की टीम यहाँ पर पहुंची हुई थी। वन विभाग की बहुत बड़ी सफलता है। और जानकारी देंगे हमारे सहयोगी रेनू जुड़ गई। रेनू, कैसे पकड़ा गया आदमखोर भेड़िया?
देखिए मनु, सबसे पहले तो ये बहुत बड़ी चुनौती बना हुआ था क्योंकि आदमखोर भेड़ियों को पकड़ना एक बहुत बड़ा टास्क था।
जी बिल्कुल,
वन विभाग की टीम, राजस्व की टीम और साथ ही साथ पुलिस प्रशासन लगा हुआ था। इनके साथ पूरे ग्रामीण चौबीसों घंटे लगे हुए थे कि कैसे इस भेड़िए को पकड़ा जा सके।
जागते रहो किनारे लगते रहे थे।
बिल्कुल, और आप देखेंगे पूरा गांव में इस वक्त आतंक मचा हुआ था, लेकिन अभी भी डर कम नहीं हुआ है क्योंकि ये पांचवा भेड़िया पकड़ा गया है।
हम्म
जब चौथा भेड़िया पकड़ा गया था तो माना जा रहा था कि शायद अब थोड़ा सा माहौल शांत होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं था।
हम्म
उसके बाद कई हमले हुए भेड़ियों के, यहाँ तक कि उसके बाद दो और बच्चियों पर भी इसने हमला करने की कोशिश की है।
हाँ
एक बच्ची की तो ढाई साल की उसकी दर्दनाक मौत भी हो गई थी और उसके बाद एक बूढ़ी महिला पर भी उसने हमला किया।
हम्म दस लोगों को अब तक शिकार बनाया गया है, पैंतालीस से ज्यादा लोग घायल हुए
बिल्कुल बिल्कुल, दस लोगों को और ज्यादा आंकड़े हो चुके हैं इसके अभी।
हो सकते हैं।
हाँ, तकरीबन पचपन ऐसे गांव हैं जो कि प्रभावित थे और ये पांचवा भेड़िया पकड़ा गया है, लेकिन अभी भी माना जा रहा है कि चार या पांच भेड़िया और इलाके में घूम रहे हैं।
क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, ये तो हम जानेंगे रेणु से, लेकिन अपने दर्शकों को बता दें कि पकड़ा कैसे गया ये भी आप तस्वीरों में देख लीजिए। लाठी से काबू करते हुए वीडियो आप देख रहे हैं। वन विभाग की टीम कैसे सुकून इनके चेहरे पर, राहत ग्रामीणों के चेहरे पर नजर आ रही है, क्योंकि पैटर्न यहां पर शिकार का भी बदल लिया गया था पैंथर की तरफ से, आदमखोर भेड़िए की तरफ से, और माना जाता है कि बहुत तेज तर्रार होता है भेड़िया।
मनुराज मनुराज देखिए, सबसे पहली बात तो भेड़ियों की सूंघने की क्षमता इतनी ज्यादा होती है कि उन्हें पहले से आभास हो जाता है कि कोई ना कोई उनको पकड़ने के लिए आ रहा है, इसलिए वहां से वो लोकेशन बदल देते थे।
हाँ जी हाँ।
भेड़ियों को पकड़ना इसलिए मुश्किल होता है क्योंकि उनका दिमाग बहुत तेज होता है, उन्हें आभास हो जाता है कि उनकी तरफ कोई आ रहा है, तुरंत अपना वो जो क्षेत्र है वो बदल देते हैं।
हम्म
और यही कारण है जब से भेड़ियों के कुनबे से जब एक दो तीन भेड़िए गायब हुए, यानी कि पकड़े गए, उसके बाद से भेड़ियों ने समझ लिया था कि अब उनके ऊपर शिकंजा कसना शुरू हो चुका है और सबसे ज्यादा शातिर होते दिमागी तौर पे।
हाँ।
और यही कारण है कि गन्ने की ऊंची फसलों को इन्होंने अपना ठिकाना बनाया, छुप जाते थे, वहां से भाग जाते थे।
जी
और यही कारण है कि वन विभाग की टीम को उन्होंने नाक चने चबवा दिए और पकड़ने में इतने दिन लग गए।
जाबाज रिपोर्टिंग News18 की टीम भी करती हुई नजर आई। सर्च ऑपरेशन ड्रोन के जरिए जो चलाया जा रहा था वन विभाग की तरफ से, उस टीम में भी हमारे रिपोर्टर्स वहां पर जान जोखिम में डालकर लगातार जुड़े हुए थे, आपको वो तस्वीरें पहुंचा रहे थे। मान तक पहुंच गई थी News18 की टीम और दिखाया था कि किस तरीके से वहां पर शांत तरीके से भेड़िया रह रहा है।
बिल्कुल।
दो बताया जा रहा है कि अभी और हो सकते हैं या फिर एक हो सकता है?
नहीं नहीं मनुराज, यही यही एक बहुत बड़ा प्रश्न है कि आखिरकार और कितने भेड़िए हैं जो इलाके में घूम रहे हैं, क्योंकि अभी पांच भेड़िए पकड़े जा चुके हैं।
हाँ। हाँ। जी।
इस पांचवे के पहले जो एक वीडियो सामने आता है उसमें तकरीबन सात या आठ भेड़िए पानी पीते हुए नजर आए थे और इसलिए अब ग्रामीणों में डर का माहौल और ज्यादा बना हुआ है।
हाँ। हाँ। अपने दर्शकों को वो तस्वीर भी दिखा रहे हैं जहां पर देखिए लाठू लाठी से काबू करते हुए ग्रामीण नजर आ रहे हैं वन विभाग की टीम, जो जाहिर तौर पर अब राहत महसूस कर रही होगी। बत्तीस से ज्यादा गांव, पचास हजार की आबादी जो कि पिछले दो महीने से सो नहीं पा रही थी, जागते रहो के नारे लगाए जा रहे थे। विधायक भी वहां पर पहुंचे थे और लोगों को, लोगों के कॉन्फिडेंस को बढ़ा रहे थे कि हम आपके साथ हैं।
विधायक पहुंचे हैं,
मुख्यमंत्री ने सीधे कह दिया था जैसे दिखे वहां पर फायर कर दीजिए, शूट कर दीजिए। राजनीति हुई, सियासत हुई, लेकिन चुनौती बना हुआ था और आखिरकार अब माना जाए कि बहुत बड़ी सफलता है ये वन विभाग की।
पकड़ा जा चुका है। बिल्कुल, अब Bahraich के हरबख्शपुरवा गांव है, वहां से इस भेड़िए को पकड़ा गया है।
हाँ। आज सुबह पकड़ा गया।
दरअसल आज सुबह पकड़ा गया है और ये माना जा रहा था कि पहले से ही दरअसल ड्रोन से भी नजर रखी जा रही है और आसपास के लोग छुपकर इनकी अब रैकी एक तरीके से कह सकते हैं कर रहे थे।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और इन भेड़ियों को पकड़ना इसलिए भी चुनौती है क्योंकि इनके जब से सदस्य गायब होना शुरू हुए थे भेड़ियों के, उसके बाद से इन्होंने लगातार अपना क्षेत्र बदला है।
जी।
देखिए, पहले बीस गांव प्रभावित थे, फिर तीस गांव हुए, फिर पैंतीस हुए, चालीस, पैंतालीस और अब पचपन से साठ गांव ऐसे हो चुके हैं जहां पर बिल्कुल बिल्कुल सीतापुर की तरफ भी रुख कर चुके हैं।
हम्म। हम्म। सीतापुर की तरफ भी रुख कर लिया था।
और देखिए, जो Bahraich का इलाका है वो नेपाल की बॉर्डर से जुड़ा हुआ है और नेपाल में बहुत घने जंगल बॉर्डर में है और यही कारण है कि माना जा रहा है कि वहीं से ये भेड़िए आए हुए हैं।
हम्म हम्म। हम्म। आए हुए हैं, आखिरकार आदमखोर क्यों बने ये भी आपको कहानी बताएंगे। लेकिन देखिए शिकार करने का तरीका भी बदल लिया था, क्योंकि गांव वालों को बताया गया कि आप लोग दरवाजा लॉक करके रहिए और हो सके तो छत पर जाइए। लोगों ने जब छत पर सोना शुरू कर दिया तो ये जो आदमखोर भेड़िए थे ये पेड़ के सहारे छत पर तब भी चले गए थे। तो इतने शातिर होते हैं, दबे पांव शिकार करते हैं और इसीलिए बहुत बड़ी चुनौती थी। लेकिन जाहिर तौर पर अब माना जा रहा है कि एक और भेड़िया हो सकता है जिसकी तलाश अब होगी। रेनू,
बिल्कुल बिल्कुल, एक नहीं मनुराज, हम कह सकते हैं तीन से चार भेड़िए और हो सकते हैं, ये कह पाना मुश्किल है।
हम्म। और हो सकते हैं।
बिल्कुल यही एक बहुत बड़ी अपडेट है कि चार से पांच भेड़िए और हो सकते हैं।
हाँ।
वहां पर जो ग्रामीण है उन्होंने खुद देखा है कि इलाके में अलग-अलग क्षेत्रों में भेड़िए घूम रहे हैं।
हाँ। हम लगातार ये अपडेट दे रहे हैं, दो महीने से बता रहे हैं कि आदमखोर भेड़िया जिसमें नौ बच्चे शिकार हो चुके हैं, एक बूढ़ी महिला भी शिकार हुई, दस लोगों को शिकार बना चुका है, पैंतालीस से ज्यादा लोग घायल हुए, रो सो नहीं पा रहे हैं लोग, समझ नहीं पा रहे क्या करें।
हम्म। और
माएँ जो हैं वो अपनी साड़ी से बांधकर बच्चों को सुला रही थी, डर के साए में जी रही थी। ये ये जो भेड़िया है, ये जरा स्टोरी बताइए रेनू कि क्योंकि आपने काफी यहाँ पे रिसर्च की है, ये आदमखोर क्यों हो गए?
देखिए मनुराज, पहले तो ऐसा हुआ था कि उन्होंने अपनी भूख मिटाने के लिए एक दो हमले किए, उसके बाद इनके एक सदस्य गायब हुआ, कहा जा रहा है कि वो मादा भेड़िया थी और उसके गायब होने के बाद से बहुत ज्यादा खूंखार हो गए हैं और जैसे जैसे इनके कुनबे से सदस्य कम होते गए उसके बाद ये अपने आप को और ताकतवर दिखाने के लिए और ज्यादा ये हमले करने लगे हैं ताकि इनसे लोग डरें।
हम्म। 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 फॉरेस्ट एक्सपर्ट, हाँ, फॉरेस्ट एक्सपर्ट से भी हमने बात की थी और इसको देखिए समझने के लिए रेनू हमें वो पैटर्न भी समझना होगा। सबसे पहला हमला कब हुआ था? सबसे पहला मामला हुआ था मार्च में। मार्च में दो हमले हुए, उसके बाद शांति रही।
जुलाई, जो कि देखिए आप बाढ़ जैसे हालात हो गई, घाघरा नदी के आसपास का ये पूरा इलाका है Bahraich का, जहां पर इस वक्त आदमखोर भेड़िए का आतंक था। तो ये जो बत्तीस गांव थे, जो पचास हजार की आबादी वाले गांव थे, वहां पर बाढ़ जैसे हालात थे और इसीलिए हैबिटेट बदल लिया था इन भेड़ियों ने।
हम्म।
उनके जंगल में जब पानी आया उन्होंने हैबिटेट बदला और फिर ऐसे में शिकार के लिए जब वो आगे बढ़े, आबादी वाले इलाके में पहुंचे, तो जाहिर तौर पर बहुत आसान होता है, सॉफ्ट टारगेट होते हैं बच्चे रेनू।
बच्चे और बुजुर्ग बहुत कमजोर होते हैं, इनको ये पता होता है क्योंकि ताकतवर भेड़िया अगर ताकतवर इंसान से लड़ेंगे तो शायद उनका शिकार नहीं कर पाएंगे, इसलिए उनको निशाना बनाते हैं जो उनसे कमजोर उनको समझ में आते हैं।
हाँ बिल्कुल। और देखिए रेनू, ये भी बात है कि भेड़िया जो है वो जहां पर शिकार करता है वहां खाता कभी नहीं है, वो दो किलोमीटर लेके जाता है।
हम्म।
तो ऐसे में लेने के लिए, शिकार को पहुंचाने के लिए जाहिर तौर पर बच्चे सॉफ्ट टारगेट हो गए, महिलाएं सॉफ्ट टारगेट हो गई और इसीलिए आप देखिए कि लगातार जो शिकार हुआ है वो महिलाओं और बच्चों का ही हुआ है।
बिल्कुल। और जरा समझना होगा मनुराज कि यहाँ पर भेड़ियों के लिए बहुत आसान क्यों हो गया हमला करना, क्योंकि बारिश का मौसम है, खेत मिट्टी फिसलती है और इसमें भेड़ियों के गद्दीनुमा जो पंजे होते हैं वो बहुत आसानी से वहां पर छलांग लगाकर पहुंच जाते हैं।
हाँ। हम्म। हम्म।
लेकिन वन विभाग की टीम के लिए वहां पर दौड़ पाना, वहां पर गाड़ी चला पाना, उनका पीछा कर पाना बहुत बड़ी मुश्किल पैदा कर रहा था।
हम्म। अच्छा, एक चीज और है, अपने दर्शकों को बता दें कि बीस साल पहले भी यहाँ पर इस तरह की स्थिति देखने को मिली थी, चालीस बच्चे शिकार हुए थे उस वक्त पर।
हम्म।
कुछ वही लग रहा है कि तस्वीर एक बार फिर वापस आ गई है।
बिल्कुल, और बिल्कुल बिल्कुल वही पूरा एक सिनेरियो एक बार फिर से हम देख पा रहे हैं, क्योंकि इस बार तकरीबन दस बच्चे दस बच्चे निवाला बने हैं और महिलाएं भी इसमें शामिल हैं, जाहिर सी बात है बूढ़ी महिलाएं इसमें शामिल हैं।
हम्म, महिला भी इसमें शामिल है।
और एक बात समझना होगा कि इन भेड़ियों से बचने के लिए दरअसल गांव में कच्ची मिट्टी होती है, कच्ची मिट्टी के घर बने होते हैं और ज्यादातर जो कच्चे मकान होते हैं वहीं पर ये दरवाजा तोड़कर अंदर दाखिल हो जाते हैं।
हम्म।
भेड़िया एक ऐसा जानवर जिसे कभी पट्टा नहीं पहनाया जा सका, जिसे कभी गुलाम नहीं बनाया जा सका, जिसे कभी कोई पाल नहीं पाया है।
हम्म। हम्म।
आपने देखा होगा सर्कस में शेर को घूम इशारों पर नाचते हुए, लेकिन आपने भेड़िया कभी नहीं देखा होगा।
और ये भेड़िया आदमखोर बन गया, आतंक बना हुआ है। लेकिन अब माना जा रहा है कि बहुत बड़ी राहत, बहुत बड़ी अपडेट, बहुत बड़ी खबर कि पांचवा भेड़िया जो कि बताया जा रहा है लीडर था इन सबके ग्रुप का, वो पकड़ा गया है।
सबसे ताकतवर था ये पांचवा भेड़िया और माना जा रहा है कि अभी अगर एक या दो भेड़िया और होंगे उन्हें जल्द ही पकड़ लिया जाएगा, क्योंकि अब वन विभाग की टीम भी समझ गई है कि हम कैसे इसे पकड़ सकते हैं।
हाँ, जाहिर तौर पर उम्मीद करेंगे कि आतंक यहां पर खत्म हो। फिलहाल के लिए आज के लिए इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।